friends, Holi का त्यौहार आ गया है और सबके घर गुजिया ज़रूर बनती है और गुजिया बनाने में टाइम बहुत लगता है, लेकिन आज हम जो गुजिया की रेसिपी लेकर आए हैं वो एकदम इंस्टेंट रेसिपी है, फटाफट से बन जाएगी, ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी और ना ही हमें इसके लिए मावा का यूज़ करना है और ना ही मैदा का और ना ही हमें इसे तेल में फ्राई करना है और फटाफट से हम गुजिया बनाएंगे और साथ में ये फ्लावर वाली जो गुजिया है वो भी बनाएंगे, बिना सांचे के डिज़ाइन बनाएंगे। तो कैसे बनाएंगे हम ये गुजिया, चलिए देखते हैं। जिसके लिए हमने सबसे पहले थोड़ा सा पैन गरम किया है और इसमें दो चम्मच rava डाला है, आधा चम्मच घी और हम इसे भून लेंगे। धीमी आंच में हम इसे लगातार पाँच मिनट तक भूनेंगे तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। जैसे ही इसका कलर हल्का सा चेंज होगा तो हम इसे निकाल कर प्लेट में रख देंगे ठंडा होने के लिए। और उसके बाद आठ से दस बादाम, आठ से दस काजू लेंगे जिसे हम कट कर लेंगे। कट करने के बाद हम सबसे पहले बादाम डालेंगे और थोड़ा सा घी डालकर इसे भून लेंगे। जैसे ही हल्का सा बादाम का कलर चेंज होगा तो हम इसमें काजू डालेंगे और उसके बाद किशमिश लेंगे। किशमिश को भी हम थोड़ा चॉप्ड कर लेंगे, कट कर लेंगे और उसके बाद भूनेंगे। और अगर आप और भी कोई ड्राई फ्रूट्स इसमें डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं। इससे हम स्टफिंग बनाने वाले हैं, इसीलिए हम ड्राई फ्रूट्स को पहले थोड़ा सा भून लेंगे ताकि इसका टेस्ट अच्छा आए। और ये किशमिश भी डाल दिए हैं। दो मिनट में सारे ड्राई फ्रूट्स भून जाएंगे और अब हम इसे निकाल कर साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए। गुजिया बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty लगती है। जब आप घर पर बनाएंगे ना तो मेहमान आपसे ज़रूर पूछेंगे कि कैसे बनाई। तब हम क्या करेंगे, तीन चम्मच लेंगे चीनी और हमने जो rava भून कर रखा था, सूजी भून कर रखी थी, उसे डाल देंगे मिक्सर ग्राइंडर में। और साथ में इलायची, इलायची पाउडर थोड़ा आधा चम्मच डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। इसे पीस लेना है और उसके बाद एक बाउल में निकाल लेंगे। अब हमने जो भुने हुए ड्राई फ्रूट्स लिए हैं वो भी हम इसी में मिक्स कर देंगे। और उसके पहले हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा मिल्क पाउडर। दो चम्मच हम यहाँ पर मिल्क पाउडर डालेंगे, इससे जो हमारी स्टफिंग है उसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। तो अभी मैंने एक चम्मच मिल्क पाउडर डाल दिया है और इसमें ड्राई फ्रूट्स मिक्स कर दिए हैं और एक से दो चम्मच मिल्क पाउडर हमें डालना है और अच्छे से मिक्स कर लेना है इसको। और हमारी ये tasty सी स्टफिंग बनकर तैयार है। अगर आप इसमें नारियल कट करके डालेंगे तो इसका टेस्ट और भी अच्छा लगेगा। थोड़ा सा दूध या शुद्ध देसी घी डालकर हम इसे बाइंडिंग के लिए इस तरह से तैयार कर लेंगे ऐसे, ताकि हमारी जो स्टफिंग है ना वो गुजिया के अंदर अच्छे से फिल हो जाए, फैले नहीं। और अब हम इसे साइड में रख देंगे।
अब हमें गुजिया बनाने के लिए मिल्क पाउडर लेना है। तो मिल्क पाउडर को हम डालेंगे, एक कटोरी मिल्क पाउडर लेंगे और एक कटोरी ही लेंगे डेसिकेटेड कोकोनट। और जिस कटोरी से हमने मिल्क पाउडर लिया है उसी से डेसिकेटेड कोकोनट, नारियल का बुरादा और चीनी लेंगे। चीनी हम थोड़ा कम लेंगे क्योंकि मिल्क पाउडर भी थोड़ा मीठा होता है और इसे मिक्सर ग्राइंडर में डालकर पीस लेंगे। अभी ये जो मिक्सचर बना लिया हमने, अब इसे निकाल लेंगे एक बाउल में और थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर इसका डो बनाकर रेडी कर लेंगे। थोड़ा-थोड़ा दूध डालकर हम डो बनाएंगे ताकि हमारा जो मिक्सचर है वो गीला ना हो। लेकिन अगर गीला हो जाए तो हम इसमें मिल्क पाउडर मिला देंगे थोड़ा सा, तो ये वापस अच्छे से सॉफ्ट डो बनकर तैयार हो जाएगा। डो बनाने के बाद हम इसमें से थोड़ा सा निकालेंगे आटा और इसमें थोड़ा सा ऑरेंज कलर मिलाएंगे। ये ऑप्शनल है, ये डिज़ाइन बनाने के लिए मैंने ऐसा किया है। अगर आपको कोई डिज़ाइन नहीं डालना है तो आप ऐसा ना करें। तो ये ऑरेंज कलर का डो बनकर रेडी हो गया है। अब हम क्या करेंगे, जो हमने आटा बनाया है उसकी इस तरह से लोई बना लेंगे और उसमें थोड़ा सा जो हमने ऑरेंज कलर मिलाया है उसे भी लगा देंगे ऊपर। अब एक हम जिलेटिन लेंगे, ये जो हम साड़ी आती है हमारी जिस पॉलीथीन में वो, और उस पर घी लगाएंगे अच्छे से साफ़ करके और एक लोई को रखेंगे और चकला बेलन की सहायता से पूड़ी की तरह बेल लेंगे। बहुत ही आसानी से इसे बेल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं आएगी, ना तो ये फटती है और उसके बाद बहुत ही आसानी से ये निकल भी जाती है। फिर अगर आपके पास गुजिया बनाने का मोल्ड है तो उसमें हम इसको डालेंगे, पहले घी लगा लेंगे मोल्ड पर और इस पूरी को उसके ऊपर रखेंगे और हमने जो स्टफिंग बनाई है उसे फिल करेंगे और गुजिया बना लेंगे। बहुत ही आसानी से गुजिया बनकर तैयार हो जाएगी और आपको इसे फ्राई भी नहीं करना पड़ेगा, खाने में भी बहुत ज़्यादा tasty लगेगी और देखने में भी थोड़ा डिफरेंट होगी। इसी तरह से हम सारी लोइयाँ बनाकर स्टफिंग भर के गुजिया बनाकर तैयार कर सकते हैं। और अगर आपके पास मोल्ड नहीं है तो आप पूरी बनाएं और उसके ऊपर स्टफिंग भर के इस तरह से हथेली से इसे दबा दें और फोक की सहायता से चम्मच से इस तरह आप इसमें डिज़ाइन बना दें। तो अगर आपके पास गुजिया बनाने का मोल्ड नहीं है तब भी आप इस तरह से गुजिया बना सकते हैं। अब हमने जो फ्लावर वाली गुजिया बनाई है उसे कैसे बनाना है, तो उसके लिए भी हमें इस तरह से लोई कट कर लेनी है और उसके बाद उसकी पूरी बेलनी है। इसके लिए हमें दो पूरियाँ चाहिए होंगी, तो इसलिए हम दो पूड़ी बनाकर और उसे किसी भी कटोरी या ढक्कन से बराबर कट कर लेंगे ताकि कोई भी पूरी का साइज़ बड़ा या छोटा ना हो।
तो इस तरह से पहले हम चार पांच पूड़ियाँ बेल कर रख लेंगे और इसे एक ढक्कन की सहायता से इस तरह से कट कर लेंगे। बहुत ही आसान है इसे बनाना और ये देखने में बहुत ही सुंदर दिखती हैं। और इस तरह से स्टफिंग भरेंगे, दूसरी पूड़ी ऊपर से रखेंगे और इस तरह उंगलियों से इसे दबा देंगे। अब फोक की सहायता से इसमें भी डिज़ाइन बनाएंगे और चारों तरफ से अच्छी तरह से दबा देंगे तो इससे हमारी जो स्टफिंग है वो भी नहीं निकलती है और डिज़ाइन भी बहुत प्रॉपर बनेगी। और इसके बाद अब हम चाकू लेंगे जिससे हम सब्जी काटते हैं, नाइफ़, और इस तरह से इक्वल पार्ट्स में इस तरह कट लगा देंगे। कट लगाने के बाद हथेली में लेकर इस तरह से इसको जोड़ देंगे। जो हमने कट लगाए हैं उसे हाँ ऐसे उंगली और अंगूठे की सहायता से ऊपर की तरफ ऐसे जोड़ देंगे तो ये सुंदर सा फ्लावर का डिज़ाइन बनकर तैयार हो जाएगा। बहुत ही आसानी से डिज़ाइन बन जाता है और देखने में बहुत ही सुंदर दिखता है। थोड़ा डिफरेंट मिठाई बनकर तैयार होगी तो आप इसे ज़रूर बनाइएगा। ये देखिए सुंदर सा फ्लावर बनकर तैयार हो गया है। इसी तरह से मैंने बहुत सारे फ्लावर बनाए थे और गुजिया भी बना ली। तो इसके बाद अब हम इसमें लगाएंगे चांदी वर्क। चांदी वर्क लगाने के बाद मैंने इसे टूटी फ्रूटी से सजा दिया था। तो ये सुंदर से फ्लावर बनकर तैयार हो गए हैं। गुजिया, जिसे हम गुजिया भी बोल सकते हैं, और ये खाने में बहुत ही ज़्यादा tasty है। देखने में भी इनका लुक बहुत सुंदर दिख रहा है। तो आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर आपको ये इंस्टेंट gujiya की recipe अच्छी लगी हो तो please subscribe करें। इसी तरह की मोर recipes के लिए बहुत सारी मिठाई की recipes हैं, सूखे नाश्ते की recipes हैं, उन्हें भी आप ज़रूर देखिएगा। और ये गुजिया भी देखिए कितनी अच्छी बनकर तैयार हुई हैं। सात से आठ दिन तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं और सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।